संजीवनी बूटी लाना हो या अहिरावण को मारने के लिए पंचमुखी रूप धारण करना और राम और लक्ष्मण को मुक्त कराने में उनकी भूमिका स्तुति योग्य है।
पंचमुखी हनुमान जी का मतलब पांच स्वरूप जो इनके दिखाए गए हैं, जो आप देखते हैं, ये पांचों तरह की हमारी इनकी सिद्धियां हैं हनुमान जी के पास। उन सिद्धियों को एक में समझ, जैसे दत्तात्रेय हैं, तीन मुख हैं उनके, तो तीनों देवताओं का इनके इनके अंदर पंचमुखी आपका जो शिव का भी रूप देखें तो आप पंचमुखी है। तो जब पूरे ग्यारह रुद्र पूरे अंशों के थे तो उस पंचमुखी में वो सारे अंश उनके शिव जी के समाये हुए हैं। तो जिस तरह की आप उन्हें विनय करना चाहते हैं, एक जगह हनुमान जी का जो पूजक होता है वो सीधे सीधे या विष्णु से भी वार्ता करा देते हैं और शिव से भी वार्ता करा देते हैं। दो ही शक्तियां हमारे यहाँ पूजनीय हैं, दोनों के बीच में समन्वय स्थापित करने का काम ये हनुमान जी का है। और जब तक सृष्टि है तब तक हनुमान है।